नमस्कार, मैं हूं सबा शाहिद शेख, News24 UP Uttarakhand देख रहे हैं आप। om prakash rajbhar जलेबी की तरह घुमावदार पॉलिटिक्स करते हैं, लेकिन उन वो जिस तरह से, जिस तेजी से पाला बदलते हैं, उसे देखते हुए ये कहना ज्यादा मुनासिब होगा कि om prakash rajbhar इमरती की तरह पॉलिटिक्स करते हैं। दरअसल इंडिया गठबंधन का दामन छोड़कर वो एनडीए में तो शामिल हो गए मंत्री पद का मोह लेके, लेकिन मंत्री पद के बदले उन्हें अभी तक मिली क्या? सिर्फ तारीख पे तारीख। लेकिन अब इन्हीं सब के बीच खबरें आ रही है कि om prakash rajbhar नाराज चल रहे हैं और अब वो एक बार फिर से पाला बदलने वाले हैं। अब वो एनडीए गठबंधन का दामन छोड़कर इंडिया गठबंधन में शामिल होने वाले हैं। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सहयोगी प्रशांत देव जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो, तो सबसे पहला सवाल यह है कि क्या राजभर फिर से एनडीए गठबंधन छोड़कर इंडिया का साथ थामने वाले हैं?
देखिए सबा ऐसा है कि आज दरअसल में एक बाउंसर स्टेटमेंट जारी किया है।
जी।
उन्होंने खुद को जो है बोला कि मैं एक सांप की तरह हूँ, बाकी राजनीतिक दल भी दो मुँहे सांप की तरह हैं और इंडिया गठबंधन के लोग हमसे संपर्क में हैं।
हम्म। हम्म।
ये स्टेटमेंट ने एक नई बहस शुरू कर दी जिस पर हम आप भी चर्चा कर रहे हैं।
जी।
om prakash rajbhar, मैं पहले बता दूं कि om prakash rajbhar की जो पार्टी है भारतीय सुहेलदेव समाज पार्टी, उसकी पूरे Uttar Pradesh में हैसियत मात्र एक से डेढ़ परसेंट आबादी की है।
हम्म।
समझ रही?
बिल्कुल।
डेढ़ परसेंट की आबादी पूरे यूपी में राजभर कम्युनिटी की है।
बिल्कुल।
और ये राजभर, om prakash rajbhar इसी अपनी जाति की राजनीति करते हैं और एक तरीके से अब जो इनका ये दांव जो उन्होंने खेला है, अगर इसमें कुछ सच्चाई है वाकई, तो ये कह सकते हैं मौका परस्ती भी कह सकते हैं, मौका परस्ती पॉलिटिक्स कह सकते हैं, ब्लैकमेलिंग पॉलिटिक्स कह सकते हैं, बार्गेनिंग पॉलिटिक्स वो करते करते आए हैं, यही उनकी यूएसपी है।
जी।
अब सवाल यह है कि अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार की चर्चा चल रही है, इनको मंत्री बनाना, बनाने की बात हवा में तैर रही है, अभी तक कुछ हुआ नहीं।
हम्म।
आपने कहा तारीख पे तारीख पड़ रही है। तो पूरे Uttar Pradesh के समीकरण को आप देखिएगा और सबसे खास बात है कि ओम प्रकाश राजभर आते कहाँ से हैं?
हम्म।
पश्चिम Uttar Pradesh से नहीं आते, मध्य Uttar Pradesh से नहीं आते, पूर्वांचल से आते हैं।
जी।
पूर्वांचल में जहां Bjp सबसे ज्यादा कमजोर है, कहीं जातिवादी समीकरण काम करता है, मतलब इसलिए भी कमजोर है कि Modi factor, Yogi factor, performance factor, delivery factor सब जाकर के पूर्वांचल में फेल हो जाता है।
बिल्कुल। जी।
और 2022 के चुनाव में आपने देखा राजभर इनके साथ नहीं थे, उसने ठीक सी पटकनी दी, लगभग लगभग पूर्वांचल में इनको साफ किया।
हम्म। जी।
इसी वजह से राजभर को दोबारा एनडीए में लिया गया।
हम्म। बिल्कुल।
वही राजभर जो पानी पी पी कर Bjp को गाली देते थे, कोसते थे, उनको शामिल किया गया।
हम्म जी।
तो अब Bjp को भी ये मालूम है कि एक छोटे से दल, छोटी सी संख्या की ताकत कितनी है।
हम्म।
ये वो ताकत ऐसी है जैसे कि कोई गाड़ी है जिसमें पहिए भी हैं, पेट्रोल भी है, सब कुछ है, चाबी नहीं है, बिना चाबी के चलेगी नहीं।
जी। हम्म बिल्कुल।
तो वो वो एक चाबी है थोड़े से एरिया के लिए।
जी।
इसी इंपॉर्टेंस को हर आदमी समझता है और और op rajbhar खूब अच्छे से समझते हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है सबा कि ये जो जितनी क्षेत्रीय पार्टियां हैं, क्षेत्रीय दल हैं, चाहे वो अपना दल हो, राजभर क्या की पार्टी हो, निषाद की पार्टी हो, कुर्मी कुशवाहा की पार्टी हो, मौर्य हो, ये ये ऐसा समीकरण अब बैठ गया है Uttar Pradesh में कि ये जहां इनके नेता वहीं उनके मतदाता।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
मतलब मैं ये बताना चाह रहा हूं कि जो योगी मोदी फैक्टर, डेवलपमेंट का फैक्टर पूरे प्रदेश में काम करता है, पूर्वांचल में काम नहीं करता।
हम्म। जी।
तो ये जहां जाएंगे वहां उनका मतदाता जाता है, जाता रहा है। इसी वजह से इनको कहा जाता है, इसलिए इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं।
हम्म।
इन्होंने एक तरीके से चेतावनी दी है, यूं कहिए कि धमकी दी है भाई कि हम फिर उधर जा सकते हैं और ये अगर उधर जाएंगे तो नुकसान करेंगे, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
जी। बिल्कुल।
तो वो अपनी शर्तों पे op rajbhar खेल रहे हैं, अपनी शर्तों पे खेलते रहे, खेल रहे हैं। और राजभरों का कोई नेता नहीं है om prakash rajbhar के अलावा, ये सच्चाई है। अनिल राजभर मंत्री हैं Uttar Pradesh सरकार में, सब कुछ है, लाव लश्कर के साथ चलते हैं, लेकिन वोट उनके साथ नहीं है, वोट op rajbhar के साथ है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
इसीलिए op rajbhar इस तरह की बात करते हैं। अब इसमें कितनी सच्चाई है और जहां तक मुझे समझ में आ रहा है, UP Politics जो हम लोग देखते समझते हैं कि एक ऐसा एक ऐसा कैरेक्टर op rajbhar बन चुके हैं कि हर आदमी इनको इससे छीन रहा हो, क्योंकि इसके पास वो ताकत है जो कहीं ना कहीं वैल्यू एडिशन करेगा।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
इसी वजह से Bjp को भी इनको लेना पड़ा और Bjp को लेना पड़ा।
जी।
अगर उसने ये बात कही है, उन्होंने ये बात कही है कि इंडिया गठबंधन वे उनके साथ में, तो बिल्कुल साथ में होगा।
हम्म।
हर मतलब akhilesh yadav हर हाल में चाहते होंगे कि ये वापस आ जाए।
बिल्कुल सर, सपा का भी बयान सामने आया है कि सुबह का भूला हुआ शाम को घर ही आता है। तो और ये भी मैं जानना चाह रही हूँ कि om prakash rajbhar बार बार पाला क्यों बदलते हैं?
देखिए, वही मैं बता रहा हूँ कि जैसे कि akhilesh yadav ने तुरंत एक्सेप्ट कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया मतलब कि भाई अगर आप आते हो तो आपका स्वागत है।
हम्म।
तो क्योंकि जो गठबंधन बनेगा उसमें पूर्वांचल के लिए, कहीं Uttar Pradesh में मैंने कहा कि मात्र डेढ़ से दो परसेंट है, तो पूर्वांचल में ये वैल्यू एडिशन करे, अगर ये जिसके साथ नहीं है उसका नुकसान करेंगे।
हम्म। जी। हम्म।
देखिए, मैं आपको बताता हूँ 2017 की कहानी।
हम्म।
2017 में ओपी 2017 में Bjp ने एक ऐसा समीकरण तैयार किया Uttar Pradesh में, जितनी छोटी जातियां थीं उन सभी छोटी जातियों का एक पैकेज बना के अपने साथ कर लिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि साढ़े तीन सौ के पार।
हम्म। जी।
ये छोटी छोटी जातियां जो है, मैंने कहा कि अपनी इन जातियों के जो नेता हैं, मतदाता उन्हीं के साथ हैं, चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए।
हम्म।
ये, ये Uttar Pradesh की छोटी जातियों, छोटी जातियों की राजनीति की सच्चाई है।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसी, इसीलिए आज अपना दल Bjp के साथ, राजभर Bjp के साथ, निषाद Bjp के साथ, मौर्य Bjp के साथ।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। हम्म।
तो अब बारह, इसलिए तो 2017 की मैं आपको कहानी बता रहा था, जो 2017 में जब हुआ, ये मंत्री भी मतलब, आ, आ, मतलब आ, सरकार में शामिल थे।
हम्म। हम्म।
लोगों को याद होगा, दर्शकों को भी याद होगा कि उसके बाद इसी दिल्ली के यूपी भवन में गृह मंत्री जो अमित शाह आज गृह मंत्री, उसमें पार्टी अध्यक्ष थे, वो मिलने आए और एक तरीके से पहली बगावत का सुर Uttar Pradesh में जो इतनी भारी भरकम सरकार बनी, op rajbhar ने दिखाए और उन्होंने कहा कि जब तक मुझे गृह मंत्री से मुलाकात नहीं होगी मैं नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा।
हम्म। जी। हम्म।
और बहुत अंड संड बोला, उल्टा सीधा बोला, योगी सरकार को कोसा, वो योगी सरकार उस सरकार को कोसा जो अभी भारी बहुमत से जीत के आई थी, इतनी भारी बदलाव Uttar Pradesh में लेके आई थी पहला बागी।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि वो उस वक्त op rajbhar को अपनी ताकत का अंदाज़ा था और शायद उस वक्त Bjp को अंदाज़ा नहीं लगा, Bjp ने उनको सीरियसली नहीं लिया और नतीजा हुआ कि वो विड्रॉ कर गए।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
2017 से उन्होंने सरकार से मतलब से हट गए और उसके बाद 2022 का चुनाव हुआ तो आपने देखा कि अच्छा खासा डेंट पूर्वांचल में om prakash rajbhar ने बाकी लोगों के साथ मिलकर काम किया।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो जो गठबंधन पश्चिम में गठबंधन काम नहीं किया, बीच मतलब जो जाट वाला समीकरण वो उतना अफेक्ट नहीं हुआ, किसान आंदोलन <coughs> भी उतना कामयाब नहीं रहा Bjp को शिकस्त देने में।
जी।
लेकिन पूर्वांचल में जो पूरी तरीके से पूरी Uttar Pradesh जाति समीकरण से बिल्कुल गुथा हुआ है, बंधा हुआ है, वहां om prakash rajbhar ने शिकस्त दी और इस शिकस्त को Bjp के हाईकमान आलाकमान ने समझा और इनको फिर से अपनी गोद में बिठाया।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। सर, राजभर जी का तो कहना है कि सारे नेता दो मुंहे सांप की तरह हैं और उसमें वो भी शामिल हैं, तो क्या ये इशारा है कि वो पलटी मारने वाले हैं?
देखिए, ये बात वो इसलिए उन्होंने ये बात कही कि सारे नेता दो मुँहे सांप हैं, इसका मतलब है कि हर पॉलिटिशियन, हर पॉलिटिक्स में अपॉर्चुनिटी होती है।
हम्म। जी।
Bjp भी ऐसा थोड़ी है कितनी बार पाला बदली, कितने लोग इधर से उधर गए, इधर से उधर गए, लेकिन जो तरीका होता है उसमें कुछ लॉजिक होता है, कुछ सम्मान होता है।
हम्म।
लेकिन ये तो खुलेआम जैसे om prakash rajbhar जैसे कहते हैं और इसीलिए जाने जाते हैं, आज उनकी चर्चा इसीलिए हो रही है, इसीलिए जाने जाते हैं।
जी जी। हम्म।
आप अभी ग्राउंड रियलिटी चेक करा लीजिए, राजभर कम्युनिटी में किसी गांव में चले जाइए, आप देखिए, किसी से पूछिए कि ओम प्रकाश राजभर तो ऐसी बात करते हैं, कोई उनके खिलाफ बात नहीं करेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो हम्म।
ये उनकी यूएसपी है, मतलब मैं कह रहा हूँ ये उसकी यूएसपी है और इस यूएसपी को और इस मजबूरी को Bjp के आला कमान समझते हैं, इसलिए इस तरह की बात हुई। तो ये इसमें काफ़ी मुझे दम लग रहा और एक नई पॉलिटिक्स, एक नया रास्ता खुलने की तैयारी। हालांकि अगर इनको मंत्री बना दिया गया, बात सिर्फ मंत्री बनाने की नहीं है, अभी मंत्री बनाने की बात आएगी, फिर लोकसभा में टिकट लेने की बात आएगी, पद लेने की बात आएगी। ये अपना इसको आ, समेटने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब ये घेरने की कोशिश कर रहे हैं। अब Bjp घिरती है या Bjp कोई इनको शिकस्त देने की रणनीति बना रही है तो वक्त बताएगा, लेकिन आज का बाउंसर जो है Bjp को, Bjp के आलाकमान को भारी पड़ेगा बाउंसर स्टेटमेंट।
बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये सब सुनने के बाद आप राजभर की प्लान को, राजभर की पॉलिटिक्स को समझ गए होंगे। कहीं ना कहीं वो Bjp पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि इतिहास गवाह है, अगर राजभर के राजनीतिक सफर पर एक नजर डालें तो वो जिस भी पार्टी के साथ जाते हैं उनका बेड़ा गर्क कर देते हैं। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि राजभर इस बार किसकी नैया डुबाते हैं। फिलहाल के लिए इस डिस्कशन में इतना ही। देखते रहिए News24 UP Uttarakhand.